हे गाईज वेलकम बैक टो माई चानल तो आज मैं आपके सामने ना थे हुए मैं यहीं से व्लॉक शूट कर रहे हूँ लाइक मैं इस भीड भाड और बिजी लाइफ में हमें टाइम नहीं मिलता है ओल लगाने का सर में तो मुझे जब मिलता है मैं ऐसे ही लगाती हूँ और इसको लगाने से अपने었는데 काफी हद तक ठीक हो गया मैं यह तो नहीं कहूंगी बहुत अच्छे यहं काफी हद तक ठीक हो गया है इस तरह से लगाने से तो मैं जस्ट करती क्या हूँ जैसे कि आपने देखा मेरे पास aloe vera gel है कोई भी आप ले सकते हो कोई भी brand का बस आपको देखना क्या होता है कि उसमें color ना मिला हो जादा आप जो hair oil लगाते हैं वो आपको जो suit करता है आप लिलीजे तो उन दोनों को mix करके जब आपको morning में आपका सर दुलना हो या जब भी दुलना हो दो तिन घंटा पहले आप लगा लिजे और क्या होता है कि हमारे सर में एक dryness हो जाती है जिसकी विज़े से हमारा सर की जो खाल है scalp की वो निकलने लग जाती है जो dandruff में change हो जाती है and oil लगाने से उसे like हमारी जड़ो को relief मिलता है जैसा कि सब को पता है oil हमारे सर के लिए बहुत beneficial होता है तो बस मैं अपने सर में oiling कैसे करती हूँ मैं आपको यह दिखा रही हूँ क्योंकि मुझे time नहीं मिलता है जब लगाती हूँ and किस तरह से लगाती हूँ यह आप देख लीजिए अपने सर के तब जितना भी जड़ जिसको आप बोल सकते हैं उसमें आपको oil को use करना है यह कुछ देर का ही काम होता है फटा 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 लग जाता है बट एक और चीज याद रखिए कि बहुत सारे लोग होने लगते हैं मैं अपना experience आपको शेयर करती हूँ कि मेरे जो बाल थे वह बहुत ही जादा गंदे थे और कभी बढ़ते ही नहीं थे यह सर्फ मैंने दो तीन महीने में ऐसा किया मुझे भी किसी से पता चला था कि यह लगाने से बहुत बेनेफिट होता है तो मैंने बस उ करें जरूर आपको बेनेफिट मिलेगा तो बस यही था आज का व्लॉग होप आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें मैं मिलते एक नए व्लॉग के साथ जब तक लिए आप देखिए मैंने कैसे ओलिंग की है करें मिलते एक अच्छा लगे हूप देखिए मैं आपको अबको